नमस्कार मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज इस वीडियो में हम गुदास्थी कॉक्सिक्स जिसे पेल बोन भी करते हैं उसमें दर्ध होने की समस्या को ठीक करने की होमियोपैथी दवा के बारे में जानेंगे अगर आपको भी यह समस्या है तो यह वी स्थान से चूतर के बल गिर जाने पर टेल बोन और उसके आसपास की मांस्पेशियों में चोट लग जाने की कारण वहां दर्ध होने लगता है दो पहिया वहां अत्यधिक चलाने पर टेल बोन में चोट लग जाने की कारण भी यह दर्ध बराबर बना रहता है और एक खुरा दवा देने से ही दर्द में आराम हो जाता है अगर रोग एक्क्यूट है अर्थात हाल फिल हाल हुआ है तो आप अमोनियम म्यूरियाटिकम और फाइटो लखा की 30 पोटिंसी का इस्तेमाल करें दो बुन दिन में तीन बार कुछ दिन जीप पर टपकाएं अगर समस्या क्रॉनिक है बहुत दिनों से चला आ रहा है तो आप इन दो दवा को 200 CS में दो बुन दिन में सिर्फ एक बार कुछ दिनों तक सूरुल्रा मिलेगा अप अमोनियूरियाटिकम और फाइटो लखा किसी भी company की दवा ले सकते हैं आप जर्मन में रिक्वेग WSI कंपनी की भी दवा ले सकते हैं या फिर आप SBL कंपनी की भी दवा सकते हैं वैसे इस समस्या के लिए कुछ और भी दवाय थैं जैसे आरदीक हाइपेरिकम और रूटा यह दवा भी अच्छा वर्क करती है परन्तु मैं अपने अनुभाव से यह कह सकता हूं कि अमोनियम मियोरियाटिकम तथा फाइटो लखा कॉक्सिक्स में दर्ध होने के समस्या के लिए बहतरीन दवा है एक बार यह दवा लें कर जरूर अनुभाव करें आपको सत्परतिसत और जरूर लाप्राप्त होगा आशा है आपको मेरी वीडियो और समझाने की शाली पसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद